Hello everyone, I am Mohit Bhatia. हम लोग आज ELECTRODYNAMICS के नेक्स्ट वीडियो पर आ गए हैं। हम लोग ने लास्ट वाले वीडियो में रेजिस्टेंस पर डिस्कशन स्टार्ट किया था, उसी का कंटिन्यूएशन करने वाले हैं। अम, एक प्रॉब्लम भी दिया था लास्ट में मैंने, उससे ही कंटिन्यू करेंगे और colour coding वाले कंसेप्ट को कवर करेंगे, कुछ आध एप्लीकेशंस भी करेंगे, प्रॉब्लम सॉल्विंग करेंगे रेजिस्टेंस पे बेस करके। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। रेजिस्टेंस पर एक लास्ट वाले वीडियो में मैंने प्रॉब्लम जो दिया था, आई होप, uh, बाकी बच्चे पीछे वाला वीडियो देख चुके हैं। और एक क्वेश्चन था कि एक एनुलस दिया हुआ है, याद होगा, एनुलस, क्वार्टर एनुलस दिया हुआ था, मतलब जिसका यहाँ पे स्ट्रेच करने पर एंगल 90 डिग्री बन रहा था और इस तरह का कुछ शेप था। ये विथ बताया गया था भाई कि इज अबाउट एच, ठीक है, um, अंदर वाला रेडियस इज ए एंड बाहर वाला रेडियस इज बी, और करंट, uh, लास्ट पार्ट बचा था, करंट यहाँ से एंटर कर रहा है और करंट ऐसे फ्लो कर रहा है। ठीक है, बताना है कि what is the R equivalent for this flow of current. Current यहां से एंटर कर रहा है, यहां से एग्जिट कर रहा है, या फिर यहां से एंटर कर रहा है, यहां से एग्जिट कर रहा है, समझ रहा है, इस तरह, मतलब अलोंग दिस लाइन, समझ रहा है। ये, ये फ्लो ऑफ करंट है, ये फ्लो ऑफ करंट है, ये फ्लो ऑफ करंट है, ये फ्लो ऑफ करंट है। तो जब करंट यहां से एंटर कर रहा है तो सब अपने अपने एक लाइन में फ्लो कर रहे हैं। करंट, करंट इधर भी फ्लो कर रहा है, करंट ऐसे ही फ्लो कर रहा है, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है। तो इमेजिन करो यहां पे एक स्ट्रिप लेते हैं, पतला सा एक स्ट्रिप लेते हैं, ठीक है। कुछ करंट जो हो रहा है वो इस वाले स्ट्रिप से बाहर निकल रहा है, कुछ करंट यहां पे एक स्ट्रिप से बाहर निकल रहा है, एंड सो ऑन, समझ रहा है। तो सोच सकते हैं एक तरह से कि यहां पे बहुत सारे रेजिस्टर्स लगाए गए हैं। इस तरह सोचो, यहां ढेरों रजिस्टर लगाए गए हैं पैरेलल में। इमेजिन करो अगर इस तरह क्वार्टर एनुलस है, लास्ट वाले वीडियो में हम लोग ने उसको पिज्जा प्रॉब्लम लेके समझा था कि पिज्जा का एक सामने वाला स्लाइस कटा हुआ है, हम लोग यहाँ से कुछ खा लिए, ये बचा हुआ है, है ना। पिज्जा का जो स्लाइस होता है ना, एक रेगुलर पिज्जा लो, क्वार्टर, एक क्वार्टर लिए, सामने वाला पार्ट काट दिए, पीछे पार्ट बचा हुआ है, यहाँ तक का रेडियस है, यहाँ तक का पूरा का रेडियस भी, और करंट इस तरह फ्लो कर रहा है। तो अब सोचो, एक एक लाइन समझो, ये एक रजिस्टर, ये एक रजिस्टर, और जो वोल्टेज डिफरेंस इन दोनों के बीच में, वही वोल्टेज डिफरेंस इन दोनों के बीच में, वही वोल्टेज डिफरेंस इन दोनों एक वायर के बीच में, इन दोनों के बीच में। समझो कि ये एक रजिस्टर है, ये एक और रजिस्टर है, ऐसे इनफाइनाइट रजिस्टर्स पैरेलल में लगा दिए गए हैं, ठीक है। इस पर सीरीज नहीं है, पैरेलल है। करंट इसमें फ्लो कर रहा है। अब ऐसा तो था लास्ट टाइम कि भाई करंट जो इधर फ्लो कर रहा है वो नेक्स्ट एरिया में फ्लो कर रहा है, बट यहाँ पे क्या हो रहा है, ये मान लो ये लाइन में जो करंट फ्लो कर रहा है, ये लाइन में जो करंट फ्लो कर रहा है, ये लाइन में जो करंट फ्लो कर रहा है, ये आपस में दूसरे के संग पैरेलल है। तो इफ आई राइट कि कितना यहाँ पर रेजिस्टेंस मिल रहा है, लेट्स चेंज द मार्कर, तो will write D R equals to, D R equals to इस वाले के लिए ठीक है भाई, ये हाइट क्या है एच और ये विड्थ कितना है, आ, हम लोग कोई भी एक आर पर जाते हैं सेंटर से और ये विड्थ है कोई डी आर, तो किस एरिया को करंट पास कर रहा है, तो फॉर्मूला क्या होता है रेजिस्टेंस का, रो एल बाई ए। रो को यहाँ पे वन बाई सिग्मा लिखा जा रहा है, एल मतलब जो लेंथ हुआ जिसके अलोंग करंट मूव किया, करंट इस लेंथ पर मूव किया। अगर इसका फ्रंट व्यू लिया जाए इस क्वार्टर एनुलस का, तो ये एक क्वार्टर है और ये इधर फ्लो किया ऐसे, हाँ है ना, मतलब ये सब हटा दो, खाली ये क्वार्टर पार्ट को देखो, खाली ये क्वार्टर को देखो, तो करंट इधर फ्लो किया। अब अगर आर ये होगा तो क्या होगा, ये two pi R by four है ना, अगर ये आर लिया जा रहा है तो कितना ये length two pi R by four मतलब पाई आर बाई टू, तो ये लेंथ कितना है two, two pi R by four मतलब पाई आर बाई टू, तो लेंथ क्या होगा पाई आर बाई टू। अलग अलग पॉइंट का अलग अलग आर होगा, अलग अलग पाई आर बाई टू होगा। बाई एरिया, किस एरिया क्रॉस कर रहा है, इस वाले एरिया क्रॉस कर रहा है। What is this area equals to H into D R, length into breadth is the area, है कि नहीं। इंटीग्रेट करना है अगर है हम लोग को, इंटीग्रेट जब करना है याद रखना ये सारे पैरेलल में है, ये एक एलिमेंट हुआ, नेक्स्ट एलिमेंट इसके पैरेलल में है, फिर नेक्स्ट इसके पैरेलल में, पैरेलल में कैसे है, इन दोनों के क्रॉस जो पोटेंशियल डिफरेंस है वही इन दोनों के क्रॉस है, और रेजिस्टेंस जब पैरेलल में होता है तो क्या होता है भाई, one by R one plus one by R two plus one by R three से ऐड होता है। तो इसको लिखेंगे नेक्स्ट स्टेप में one by D R equals to, um, H D R, sigma भी ऊपर चला जाएगा, um, pi R, pi R by two था ना, ये टू भी ऊपर लिख देते हैं। Integrating both sides, one by R one plus one by R two plus one by three करना, तो इसलिए one by D R one plus one by D R two plus one by D R three, कोई दिक्कत नहीं है, सब सही हो रहा है। मतलब स्टार्ट हो रहा है आर इक्वल्स टू ए से, एंड हो रहा है आर इक्वल्स टू बी पर, और रेजिस्टेंस स्टार्टिंग हुआ कोई जीरो से कोई आर तक। फिलहाल अभी इस पार्ट को ना, अ, ऐसे छोड़ देते हैं, राइट साइड काम करते हैं। तो टू एच सिग्मा पाई बाहर आ गया, integration of D R by R ये हो जाएगा two H sigma by pi, limit A से बी तक, डी आर बाई आर का इंटीग्रेशन होगा लॉग और L N R, upper limit B lower limit A, two H sigma by pi L N B by A मेरा रिजल्ट ये क्या है, ये वन बाई आर आया, ये है one by R, I guess ऐसे कुछ आंसर है, हाँ ऐसे कुछ आंसर है, आ भी गया। That's like integration one by D R. अब integration of one by D R, मतलब ऑब्वियसली इंटीग्रेशन नीचे ऐसे आता नहीं, बट हाँ summation of one by D R logically बोल सकते हैं वन बाई आर होगा। राइट साइड ठीक है, लेफ्ट साइड में क्या हो रहा है, integration of one by D R, obviously तोड़ते नहीं है ऐसे इंटीग्रेशन, तोड़ना पॉसिबल नहीं है, बट अगेन लॉजिकली बोल सकते हैं ना one by D R plus मतलब one by R one plus one by R two, तो एक नेट वन बाई आर आएगा, तो ये वन बाई आर नेट है। एंड आंसर क्या हो गया फिर finally, R equals to, R equals to pi by two H sigma L N B by A, that is the net resistance अगर करंट यहां से एंटर करके यहां से एग्जिट कर रहा है, करंट यहां से एंटर करके यहां एग्जिट कर रहा है। आराम से नोट कर लो भाई।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं रजिस्टर पर बेस करके। आई होप कुछ टाइप्स क्लियर हो गए, और भी कुछ टाइप्स पर क्वेश्चन करना है, पहले वो फटाफट कर लेते हैं भाई, ठीक है ना। कुछ क्वेश्चन सेट रेडी रखा है मैंने, उस पर काम करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। हम्म, क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है the space between two coaxial cylinder, rather दो तरह क्वेश्चन है, एक तो रजिस्टर बेस्ड है और एक ओम्स लॉ बेस्ड भी है। तो जो हम लोग सीखे ओम्स लॉ उस पर एग्जैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस भी है, तो दोनों करते हुए चलते हैं, ठीक है। तो, अ, दो क्वेश्चन रजिस्टेंस पे करेंगे, फिर कलर CODING सीखेंगे। हम्म, यही बड़ा दिक्कत। आई होप यहाँ तक में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हो रहा होगा। मतलब जनरली होता क्या है ना कि, अ, चीज़ें सीखते जाओ और संग के संग उसी पर अगर एप्लीकेशन करोगे ना तो ज़्यादा मज़ा आएगा और जल्दी दिमाग में बैठेगा। तो मेरा तो बस एक रिक्वेस्ट है कि अगर कर रहे हो संग में तो संग के संग अप्लाई भी करते जाओ, इसके डेरिवेशन जितने हम लोग भी सीखे उसको लिख के प्रैक्टिस करते जाओ। अ, अगर उस पर बेस्ड न्यूमेरिकल्स में तो अभी के अभी लगा लो, जितना अभी के अभी यूज़ करोगे उतना जल्दी दिमाग में पूरा सेटल हो जाएगा। नहीं तो भाई पता लगा तुम बैठ के वीडियो देखे जा रहे हो, कुछ दिन बाद सारे वीडियो की चीज़ भूल गए, वापस फिर नोट्स खोलना पड़ा। हालाँकि नोट्स लिखा रहेगा तो अच्छा आराम रहेगा, नोट्स में हर एक छोटे छोटे पॉइंट भी लिखते जाओ, कुछ अपने मन में भी कुछ रजिस्टर कर रहा है, कुछ दिमाग में आ रहा है, उसको भी यहाँ पे पॉइंट वाइज पॉइंट लिख दो। पर बेस्ट होगा संगे संग क्वेश्चन सॉल्व करते रहो, बिकॉज क्वेश्चन जो लर्निंग मिलेगा that will help you a lot, बहुत अच्छा हेल्प करेगा। तो शुरू करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन है, um, क्वेश्चन है the space between two coaxial cylinder whose radii are A and B, whose radii are A and B, coaxial cylinder है, is filled with a conducting medium, एक कंडक्टिंग मीडियम से फिल कर दिया गया है, ठीक है। The specific conductivity of the medium is sigma. Compute, question part A, compute the relation between the cylinder in the radial direction using two distinct methods. Uh, assume that the cylinder are very long compared to the radii, uh, बहुत लंबा है। Um, calculate the resistance assuming sigma is equal to sigma naught by r. मतलब दो तरह से कोई दो क्वेश्चन दिया है, एक तो कंडक्टिविटी को वेरिएबल लेने बोला है और एक में कंडक्टिविटी को कांस्टेंट लेने बोला है, ठीक है ना। तो पहले तो कंडक्टिविटी कांस्टेंट लेके करते हैं, कंडक्टिविटी को लेते हैं सिग्मा और फिर काम करते हैं। निकालने क्या बोला गया और दो मेथड यूज करने बोला है, तो दो मेथड, अ, मेंशन नहीं किया हुआ ऐसे, यूजिंग टू मेथड्स। तो दो मेथड क्या क्या यूज कर सकते हैं, करते हुए जाते हैं। एक तो हम लोग डिराइव जैसे अभी कर रहे हैं वो कर सकते हैं, जो हम लोग पहले भी डिराइव किए हुए हैं, है ना, अभी तक जो सारा डिराइव किए हैं। क्वेश्चन पहले क्या है देख लो, क्वेश्चन ऐसा है कुछ, क्वेश्चन कुछ इस तरह का है। ये इनर रेडियाई जो है ना ये है ए, ये आउटर रेडियाई क्या है बी। करंट मतलब कैसे फ्लो कर रहा है पता है, रेडियली फ्लो कर रहा है इस तरह, करंट रेडियली फ्लो कर रहा है।
समझ आ रहा है? करंट रेडियली फ्लो कर रहा है। ये लेंथ काफ़ी लंबा है, बोला जा रहा है length is much much greater than A और बी, तो इस बारे में बात नहीं करेंगे। क्वेश्चन में बात जो करने वाला बात है वो है कि रेजिस्टेंस निकालना है रेडियल डायरेक्शन, मतलब ये हायर पोटेंशियल वो लोअर पोटेंशियल, इस तरह मान लो। और ठीक है, पहले सिग्मा कांस्टेंट लेते हैं। तो पहले सिग्मा जब कांस्टेंट लेंगे, फिलहाल मेरे पास दूसरा मेथड सिखाने के लिए बस कर रहे हैं, एक मेथड तुम लोग सीख चुके हैं ना कैसे वो एरिया लेंथ करके, दूसरा मेथड सीखते हैं। तो ई क्या होगा, सिग्मा जे ना, पढ़ चुके हैं हम लोग, rather E equals to rho J था, तो J equals to sigma E, equals to rho J था, या फिर J equals to sigma E, ये फॉर्म में डेरिवेशन किया हुआ है, है ना। J equals sigma E question, question में हम लोग यूज करें जे इक्वल्स सिग्मा ई, ये भी वेक्टर फॉर्म में, ये भी वेक्टर फॉर्म में। क्वेश्चन में आ, बोला है रेडियल डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। आई होप सब लोग ये बात समझ पा रहे हो कि जे को क्या लिख सकते हैं हम लोग, आई अलग अलग टाइम पर क्या होगा, two pi R cross sectional area, two pi R L, I by area ना। तो करंट मान लो आई फ्लो कर रहा है, पर ये जो एरिया है कर्व सरफेस एरिया जिसको क्रॉस कर रहा है, क्रॉस कर रहा है कर्व सरफेस एरिया, तो जे की जगह लिख देंगे I by two pi R L equals to sigma times E. Sigma times E हम लोग को आ, निकालना है यहाँ पर आर। तो अपने अगर सोचें कि ई है और बोल दिया गया सिग्मा कांस्टेंट है, सिग्मा बता दिया गया है, तो I by two pi R L, value का बात करते हैं, two pi R L into sigma, ये हो गया ई, ठीक है ना। डायरेक्शन का बात क्यों करेंगे जब निकालना ही नहीं हम लोग को। ऐसे मन करे इलेक्ट्रिक फील्ड तो बोल सकते हो कि अगर ये वेक्टर है तो यहाँ पे एक आर कैप लगा दो, है ना, क्योंकि रेडियली जा रहा है, बोलना चाहो तो बोल सकते हो। अगेन हम लोग को पता है कि आर क्या होता है, वी बाई आई, तो वी क्या होगा, integration of E dot D R by I, है कि नहीं। ई क्या है अपने पास, I by two pi L बाहर, integration of D R by R, और नीचे एक और आई है ना, टू पाई एल बाहर, आई बाहर और एक और आई, ये आर है ना, R equals to V by A कर रहे हैं अगर, तो आर कहाँ से कहाँ लास्ट करेगा, आर इक्वल्स टू ए से आर इक्वल्स टू बी तक, तो ये आई आई कैंसिल हो गया, one by two pi L L N R B A one by two pi L L N B by A, ठीक है। सिग्मा मिस हो गया ना कहीं पे, ये सिग्मा सिग्मा मिस हो गया था, ये रहा सिग्मा है ना, ई के एक्सप्रेशन में सिग्मा भी था, सिग्मा यहाँ पे रह गया था, sigma sigma is like rho one by rho, तो ऊपर रो आ जाएगा। तो ये फॉर्मूला हम लोग डिराइव पहले भी किए हुए हैं, हम लोग जब लास्ट वाले वीडियो में रेजिस्टेंस स्टार्ट किए थे तो स्टार्टिंग में हम लोग इस पर बात किए हुए हैं, ठीक है, फाइन। मतलब लास्ट टू लास्ट वीडियो में जब रेजिस्टेंस पर डिस्कशन स्टार्ट किए थे तो पहला ही डिस्कशन था कि सिलेंडर में अगर ऐसे करंट दिया जाए तब क्या होगा, Rho L by pi B square minus A square और जब अगर रेडियल होगा तब इस तरह का एक्सप्रेशन डिराइव कर चुके हैं वहाँ पे, ऐसा एक्सप्रेशन डिराइव हो चुका है पहले भी। तो जो भी हो ये हो गया, इसका मेथड टू वहीं पे जो किए थे, ये मेथड वन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं फिर, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है a cylindrical wire has length L and area of cross section A. तो अब इसको हटाते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोड़ा सा सिग्मा वेरिएबल पर बात हम लोग इस वाले क्वेश्चन के लिए नहीं किए, खुद से ट्राई करोगे। क्वेश्चन है, इसी का आंसर निकालना है, ये होमवर्क लेके रख लो कि अगर सिग्मा इक्वल्स टू दिया हुआ है sigma naught by R, sigma equal sigma naught by R, तब रेजिस्टेंस क्या होता? समझ रहे? अभी तक तो सिग्मा कांस्टेंट तो बाहर आ गया, अगर ये sigma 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 naught by R होता क्या होता? सिग्मा नॉट बाहर आता पर आर अंदर रहता, आर आर कट जाता, तब क्या आता आंसर? खुद से ट्राई करना, सिंपल सा है। तो क्वेश्चन पार्ट बी था इसी क्वेश्चन का ये। पार्ट ए में क्या था? सिग्मा कांस्टेंट था। पार्ट बी में क्या है? सिग्मा वेरिएबल है एंड सिग्मा इज गिवन है सिग्मा नॉट बाई आर. अब वेरिएबल पर बेस्ड क्वेश्चन हम लोग नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में ले लेते हैं, मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन जो करेंगे उसमें थोड़ा सा वेरिएबल वाला केस ले लेते हैं। क्वेश्चन क्या है सुन लो। A cylindrical wire has length L, area of cross section A, conductivity of the wire material changes with distance from left end as sigma equals to sigma naught L by X. मतलब कुछ इस तरह का सिलेंड्रिकल वायर दिया गया है, ये लेंथ L है, यहां से दूरी के साथ sigma is given as sigma naught L by X, इस तरह बदल रहा है, ठीक है। Where sigma naught is a constant, sigma naught is a constant, calculate electric field inside the conductor as a function of x. Electric field निकालना है अंदर में when a battery of EMF V is connected across the ends. इसके अक्रॉस वोल्टेज V लगा दिया गया है, ठीक है, और अलग अलग x पर E क्या होगा उसका एक्सप्रेशन देने बोला गया है। तो स्टार्ट कैसे करेंगे भाई, हम लोग को फाइंड आउट करने बोला गया है E का एक्सप्रेशन। शुरुआत करते हैं, अगर हम लोग R निकाल लें, अगर हम लोग R निकाल लें, हम लोग जानते हैं I क्या होगा V by R, तो इसके लिए अगर हम लोग R निकाल लें तो I क्या होगा V by R, और J क्या होगा I by area. कुछ बताया गया क्या रेडियस के बारे में? हम्म, कुछ एरिया को लेकर बताया गया क्या? रेडियस बारे में कुछ बताया गया क्वेश्चन में? एरिया को लेकर कुछ नहीं बताया गया। जो भी हो, हम लोग को समझना होगा कि हम लोग कैसे फिर एरिया से बचेंगे। ये एरिया को हटना कटना पड़ेगा। हो सकता है यहाँ पे कुछ एरिया आए वो एरिया कैंसिल हो जाए, बिकॉज आर में रो एल बाई ए जब आता है तो हो सकता है वो कट जाए, कैंसिल हो जाए। तो ये ए कैंसिल हो जाना चाहिए, जे आ जाएगा, और अपने को पता है ई इक्वल्स टू क्या होता है भाई, जे इक्वल सिग्मा ई या फिर ई इक्वल्स टू रो जे, जो करना है कर लो। यहाँ से अपने को ई मिल जाएगा। करना यही है ना, हाँ निकालने यही बोला गया है। नाउ स्टार्ट करते हैं। स्टेप वन, पहले आर निकाल लेते हैं। तो आर कैसे निकालोगे, आर कैसे निकालोगे?
आर इक्वल्स टू करंट ऐसे फ्लो कर रहा है तो पूरा एरिया सेम है, है ना, पूरा एरिया सेम है। वन बाई सिग्मा एल कितना है, कोई भी दूरी पर जाओ, कोई भी दूरी पर जाओ, डी एक्स है ना, कोई भी एक्स पर गए, चौड़ाई कितना लिए डी एक्स। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, बस चेक कर रहे हैं, हालांकि इसलिए भी कर रहे हैं क्योंकि पता है कि सिग्मा वेरिएबल है, अलग अलग एक्स पे सिग्मा अलग अलग है, तो हम लोग कोई भी एक्स पर गए, एक छोटा सा एलिमेंट लिए और इसके लिए फॉर्म लिखे वन बाई सिग्मा मतलब रो एल बाई ए, सीधा को सीधा ए लिख देते हैं। And sigma is what, sigma naught into L और ऊपर एक्स, इंटीग्रेटिंग बोथ साइड्स। तो डी आर का इंटीग्रेशन आर, लिमिट जीरो से आर तक लिखते हैं और यहाँ पे एक्स जीरो से लेकर एल तक लिखते हैं। तो ये हो जाएगा ए सिग्मा नॉट एल बाहर, integration of x d x, कहां से कहां, जीरो से लेकर एल तक, जीरो से लेकर एल तक, ऊपर वन। तो one by A sigma naught L x square by two, upper limit L lower limit zero. तो one by A sigma naught L L square by two, ये हो गया आर, ये एल ये L cancel, L by two A sigma naught equals to R. I hope visible है प्रॉपरली सबको। ये रेजिस्टेंस हो गया R equals to L by two A sigma naught, है ना, ठीक है। क्वेश्चन का सेकंड पार्ट क्या है फिर, क्वेश्चन का सेकंड पार्ट है जे निकालना। तो भैया जे क्या हो गया, ये आई बाई ए कर दो, है ना, जे क्या हो गया आई बाई ए कर दो। तो सॉरी पहले तुम लोग को आई क्या है वी बाई are ना, तो आर आया है वी है, तो V by R into A, ये हो गया जे, है ना। जे क्या हो गया आई बाई ए, तो आई क्या है वी बाई आर, आर अपने पास है V by R by A. अब यहाँ पे आ जाते हैं, ई क्या हो जाएगा, what is rho one by sigma, तो ये सिग्मा, जे क्या है V into R into A, put करें, वी तो वी रहेगा, सिग्मा सिग्मा अलग अलग पॉइंट ले ले तो as a function of x आएगा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो सिग्मा क्या होगा sigma naught L into x, R क्या रहेगा L two A sigma naught into A. Simple समय है, वी की जगह वी रहने दिए, सिग्मा की जगह sigma naught L by x ऊपर लिख दिए, आर की जगह L by two A sigma naught, L by two A sigma naught और ये ए। सिंप्लीफाई करता है, A A cancel, sigma naught sigma naught cancel, बचा क्या E equals to, scalar form में लिख रहे हैं अभी तो फिलहाल, V by L square, two V by L square into x. अगर इसको हम लोग वेक्टर एक्स बोल दें, इस तरफ से डायरेक्शन बोल दें इसको, तो ये वेक्टर हो जाएगा, ये वेक्टर ई हो जाएगा।
ये two V by L square vector x is the expression अगर इलेक्ट्रिक फील्ड को डायरेक्शन देना था। Otherwise E equals to two V by L square into x is the value of E. देखो कोई दिक्कत तो बात करो भाई, पूछो पूछो भाई, कैसे पूछोगे भाई, कमेंट बॉक्स में डाल देना, जो भी डाउट होगा will answer them in the next video, ठीक है। कमेंट बॉक्स में डाल देना, जो भी पूछना हो कमेंट बॉक्स में लिख दो, will try to get back to you. तो ये एक तरीका हुआ, ये क्वेश्चन हुआ। Let's go for the next topic, colour coding, ठीक है भाई। Let's start with the next topic, colour coding. Colour coding शुरू कर देते हैं। कलर CODING क्या हुआ, क्या होता है ना, बहुत सारे, अ, तरह तरह के जो रजिस्टर्स होते हैं उनमें एक तरह का पर्टिकुलर रजिस्टर होता है, उसके ऊपर हम लोग कलर से लिख देते हैं कि मतलब कलर, कलर कर देते हैं, जिससे हम लोग समझ पाते हैं कि भाई वो कितना रेजिस्टेंस का है, उसका मेजरमेंट ना उसके ऊपर लिखते नहीं, हम लोग लिखते नहीं कि वो 24 ओम्स का है। जैसे ये एक कार्बन रजिस्टर एग्जांपल लेते हैं, ये कोई कार्बन रजिस्टर है। जनरली ना वो जितने मदर बोर्ड्स होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में हर जगह कार्बन रजिस्टर जनरली यूज होते हैं, ठीक है। इन पर, इनके ऊपर ना रेजिस्टेंस लिखी नहीं जाती है, इन पर कलर कर दिया जाता है, और कलर के चार स्टेप्स होते हैं, चार स्ट्राइप्स होंगी कलर की, ठीक है भाई, ठीक है, चार स्ट्राइप्स होंगी जिनमें चार कलर, अ, मिलाकर पूरा रेजिस्टेंस का वैल्यू पता लग सकता है। पहला और दूसरा, ये मेरे रेजिस्टेंस का फर्स्ट डिजिट होता है, दूसरा कलर सेकंड डिजिट बताता है। अब वो कैसे बताता है बता रहे हैं। थर्ड डिजिट कितना जीरोस होगा उन फर्स्ट सेकंड डिजिट के बाद, number of zeros, and the fourth colour कितना परसेंट का टॉलरेंस होगा, कितना, अ, एरर हो सकता है मेरे इस रीडिंग में, कितना टॉलरेंस हम लोग को लेके चलना है इसके लिए। तो ये सब मिलाकर होता है। अब ये फर्स्ट सेकंड थर्ड और ये फोर्थ, ये चारों रंग होते हैं, इन पर इनको, अ, याद रखना होगा कि भाई ब्राउन कलर का मतलब क्या है, ब्लैक कलर का मतलब क्या है। तो कैसे याद रखोगे, यहाँ पे लिख दो बी बी रॉय, ठीक है, B B Roy of Great Britain has very good wife, ठीक है ना, B B Roy, B B Roy of Great Britain has very good wife. बहुत सारे और भी है नेमोनिक्स, बहुत सारे, ये one of the most famous mnemonics है, शायद यही सुनते आए होगे स्कूल में और यही सुनना है, और ज़्यादा इस पर क्वेश्चन आता नहीं, इससे ज़्यादा जल्दी ब-, बात करके आगे बढ़ते हैं। अ, B B Roy of Great Britain has very good wife, मतलब क्या हुआ, पहला वाला B stands for black, black मतलब जीरो, दूसरा वाला B stands for brown is 1, तीसरा वाला is R, R stands for red मतलब 2, ओ फॉर ऑरेंज मतलब 3, वाई फॉर येलो मतलब 4, जी फॉर ग्रीन मतलब five, B for blue, B for blue is like six, V for violet means seven, G for grey means eight and W, W for white it's mean nine. ठीक है, इसके अलावा तीन और रंग रहेंगे जो फोर्थ स्टेप के लिए, फोर्थ स्टेप के लिए तीन रंग और हैं। क्या क्या है? गोल्ड, सिल्वर और colourless. Now gold stands for plus minus five percent of tolerance, मतलब तुम्हारा जो रीडिंग आया उसमें पांच परसेंट ज्यादा या कम हो सकता है। सिल्वर का मतलब क्या हुआ? Plus minus ten percent. Colour का मतलब क्या हुआ? प्लस माइनस ट्वेंटी परसेंट का टॉलरेंस, इतना का एरर। ठीक है, इतना का एरर पॉसिबल है वहां पे। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? इतना का एरर पॉसिबल है वहां पर। तो अगर यहां तक सब कुछ क्लियर है, let's try to apply concepts, आगे कॉन्सेप्ट्स अप्लाई करते हैं। ठीक है, लेट्स सी, इसको कुछ एप्लीकेशन बेस करते हैं। लेट्स से मेरे पास फर्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन दिया हुआ है, draw a colour code of for 42 kilo ohm plus minus ten percent carbon resistor. मतलब क्वेश्चन है 42 किलो ओम है अगर प्लस माइनस टेन परसेंट, इसके लिए क्या क्या कलर्स, किस तरह के कलर किए जाएंगे यहाँ पे। ना फोर का मतलब क्या हुआ? फोर का मतलब येलो। तो मेरा जो रजिस्टर होगा उसका पहला डिजिट फोर है, मतलब फर्स्ट कलर येलो होगा। सेकंड डिजिट इज टू, टू मतलब रेड, तो second colour is what? Red. It's kilo, kilo मतलब टेन टू पावर थ्री, मतलब तीन जीरो, तीन जीरो के कौन लेना पड़ेगा? ऑरेंज, जीरो वन टू थ्री। तो यहां पे क्या होगा? Orange. Plus minus ten percent, ten percent मतलब सिल्वर, तो यहां पे कलर क्या होगा? सिल्वर। इस तरीके से हम लोग पता लगा पाए कि किस किस रंग से हम लोग को 42 kilo plus minus ten percent मिलेगा। ठीक है, जनरली कार्बन रेजिस्टर में यूज होता है। आगे बात करते हैं, what is the resistance of following resistor. Next question है, तो इसको हटाते हैं। क्वेश्चन क्या है भाई? एक ऐसा रजिस्टर बना दिया गया है, कार्बन रजिस्टर, कलर बता दिया गया, पहला वाला है येलो, दूसरा वाला है वायलेट, फिर ब्राउन, फिर गोल्ड। देख लो, येलो, वायलेट, ब्राउन, फिर गोल्ड। भाई जानबूझ के बी आर लिखा ताकि समझ में आए ब्राउन है, नहीं तो बी फॉर ब्लैक भी हो सकता है, ब्लू भी हो सकता है। तो येलो कहाँ था मेरा? फोर्थ नंबर पे ना, B B R O Y है ना, B B zero one R O Y, तो ये हो गया फोर्थ, तो इसका मतलब फोर, बी बी रॉय खत्म, ऑफ, यहाँ पे लिखा होता तो अच्छा रहता, ऑफ ग्रेट ब्रिटेन मतलब पाँच छः हैज़ वेरी गुड मतलब सात, तो वायलेट इज एट सेवेंथ, अपने पास तो लिखा हुआ है, कॉपी में देख लेना। ब्राउन इज वन, मतलब क्या हुआ, आंसर होगा forty seven into ten to power one plus minus five percent, मतलब four seventy plus minus five percent ohms, मतलब फोर सेवेंटी का प्लस फाइव परसेंट या माइनस फाइव परसेंट रेंज में मेरा रेजिस्टेंस होगा। इसका मतलब क्या था, फोर्टी टू किलो ओम का प्लस टेन परसेंट या माइनस टेन परसेंट। कभी भी कोई भी रीडिंग लेते हो ना बेटा, तो वो हमेशा एक रेंज में होता है। कभी भी रियल लाइफ में आसपास में physics में ना कोई भी रीडिंग एग्जैक्ट नहीं होता है, हमेशा एरर होता है वहां पर। ये एरर के लिए हमेशा प्लस माइनस परसेंट लिखा ही जाता है। हम लोग बहुत करते करते आजकल जनरल लाइफ में ना जब बोलते हैं वेलोसिटी थ्री मीटर पर सेकंड, ये भी गलत है स्टेटमेंट, होना चाहिए three metre plus minus some percentage. भाई एग्जैक्ट रीडिंग कैसे आ सकता है, एग्जैक्टनेस का भी तो कोई तो एंड होगा। एग्जाम्पल हम लोग बोलते हैं वेलोसिटी है थ्री मीटर पर सेकंड, पर थ्री पॉइंट क्या, three point one, three point two, three point three, तुम बोले सर थ्री पॉइंट वन, तो थ्री पॉइंट वन के बाद क्या, three point one one, three point one two या थ्री पॉइंट वन थ्री, तो हमेशा एक एरर का तो चांस रहेगा ना। तुम बोले नहीं sir three point one three let's say metre per second, पर थ्री पॉइंट वन थ्री के बाद क्या, three point one three one, three point one three two या three point one three four, three five, क्या? मेरे बोलने का मतलब है हमेशा कोई भी रीडिंग पूरा एग्जैक्ट कैसे हो सकता है, एक लेवल के बाद तो वहां पर एरर है ना, तो दुनिया में कोई भी रीडिंग में एक एरर रहेगा, कोई भी रीडिंग में एक एरर रहेगा। कुछ भी सोच लो अपने आसपास, किसी बल्ब का वोल्टेज ही सोच लो, हम्म, किसी का, अ, स्पीड सोच लो, किसी का डिस्टेंस ट्रेवल सोच लो, किसी का डिस्प्लेसमेंट सोच लो, अ, टाइम सोच लो, हर एक जगह एरर रहता है। इसलिए हम लोग एग्जैक्टनेस लाने के लिए हमेशा, क्योंकि प्रैक्टिकल, अ, अ, जगह पे एप्लीकेशन देख रहे हैं इसका, इसलिए हमेशा plus minus five percent, ten percent, twenty percent tolerance के लिए दिया जाता है। अब ये फाइव मैक्सिमम है और फाइव मिनिमम है, मतलब प्लस फाइव है माइनस फाइव मिनिमम मैक्सिमम है, जरूरी नहीं कि फोर परसेंट एरर नहीं हो सकता है। It's like four seventy plus five percent और माइनस फाइव परसेंट के रेंज में रहेगा। It's not always four, it can be, uh, five, it can be four, it can be three, two, one, कुछ भी हो सकता है एरर। ठीक है, इस तरीके से हम लोग सारे बातों को क्लियर कर चुके हैं भाई। अम, colour coding में, अ, इसके अलावा कुछ ज़्यादा चीज़ जाने की जरूरत नहीं है। एक और क्वेश्चन है, सुनने में ऐसे अच्छा लगेगा। और voltage of thirty volt is applied across a colour coded carbon resistor. ठीक है, थर्टी वोल्ट लगाया किसके अक्रॉस में, colour coded carbon resistor with first, second and third rings of blue, black and yellow. First, second and third blue, black, yellow, मतलब हम लोग को एरर नहीं बताया, फर्स्ट सेकंड थर्ड ही बताया। What is the current flowing through the resistor, बस करंट बताना है। तो वी है थर्टी और आर क्या होगा, फर्स्ट हो गया कितना, फर्स्ट है हम लोग का ब्लू, तो B B Roy of Great Britain, मतलब ये आ गया छह नंबर पर, है ना, जीरो स्टार्ट होता है ना, तो यहाँ चार पाँच छः, तो सिक्स सेकंड क्या है भाई? ब्लैक मतलब zero black zero sixty yellow क्या हो गया? फोर तो टेन टू पावर फोर तो इट्स लाइक आंसर क्या होगा उस क्वेश्चन का? वी अगर दिया हुआ है थर्टी तो आर कितना आया? पहला नंबर पहला है पहला है ब्लू ब्लू मतलब सिक्स फिर ब्लैक मतलब ज़ीरो और फिर नेक्स्ट क्या है? येलो येलो मतलब टेन टू पावर फोर तो I equals to V by R मतलब thirty by sixty ten to the power four cancel होगा, बचेगा point five ten to power minus four ये हो गया, ये क्वेश्चन आंसर सॉल्व हो गया, ठीक है। हम लोग इसी वीडियो इस वीडियो को यहीं पर एंड करेंगे। हम लोग बेसिक रेजिस्टेंस का जो भी कॉन्सेप्ट था सीख चुके हैं। नेक्स्ट वाले वीडियो से अब मतलब मैंने लास्ट वीडियो में कहा था कि will start with combination of cells series parallel combination next वाले वीडियो से कॉम्बिनेशन ऑफ सेल्स स्टार्ट कर रहे हैं। uh, क्या होगा? Simple series parallel combination of cell and mixed combination of cell will be our next video काफी बचे हुए केवीएल एप्लीकेशन नेक्स्ट वाले वीडियो में आने वाले हैं। जिन बच्चों का केवीएल अभी तक क्लियर नहीं था, अगले वाले वीडियो में केवीएल को और डिस्क्रिप्टिव वे में क्लियर करने का मौका मिलने वाला है। Will be using KVL throughout ठीक है। काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड के हिसाब से, देख लेना। यहाँ तक I guess there is no problem. कुछ भी डाउट रहे put down your doubt in the comment section, will try to answer them as soon as possible. Thank you, keep watching.